पहला क्वेश्चन आ रहा है आकाश जी का, ये कह रहे हैं 2800 करोड़ के आसपास का आउटफ्लो इस समय पे Quant Mutual Fund में देखने को मिल रहा है, तो क्या ये डरने वाली बात है या फिर डरने वाली बात नहीं है? Because मुझे थोड़ा सा डर लग रहा है। सो मेरे भाई, अगर आप quant as a mutual fund देखोगे तो one of the best mutual fund आज की डेट के अंदर देखने को मिल रहा है आपको। और क्वांट की जो स्ट्रेटेजी है वो यूएस के अंदर तो काफी पहले ही अडेप्ट हो चुकी थी, लेकिन इंडिया के अंदर जो क्वांट एज अ स्ट्रेटेजी है वो Quant Mutual Fund बहुत अच्छे से अडेप्ट कर रहा है और काफी तेजी से ग्रो भी कर पा रहा है। तो अगर आप रिटर्न पर्सपेक्टिव से देखना चाहोगे कि आने वाले टाइम पे कैसा परफॉर्म करता है, तो मेरे हिसाब से Quant Mutual Fund में एज सच कोई भी इश्यू नहीं है। रही बात 2800 करोड़ के आसपास के आउटफ्लो की, तो ये जो आउटफ्लो है ये एक नॉर्मल आउटफ्लो है। जब एक सेंटिमेंट खराब होता है तो इस तरीके के आउटफ्लोज हमें देखने को मिलते हैं। काफी सारे इन्वेस्टर्स कहते हैं कि यार मेरे को तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं बिल्कुल नहीं डरता, मैं तो यूँ निकलूंगा ही नहीं। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि 10, 12, 15 हजार, 2000 इन्वेस्टर्स जो है वो एजुकेटेड हो चुके हैं, लेकिन अभी भी इंडिया के अंदर बहुत बड़े ऐसे लोग हैं जो कि इस समय पे एजुकेटेड नहीं है। उन्हें ये नहीं समझ आता कि अगर किसी के ऊपर एलिगेशन लगा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो प्रूव हो चुका है। एलिगेशन किसी के ऊपर भी लग सकता है और एलिगेशन का मतलब ये होता है कि आपने किसी से बोल दिया कि भाई तूने चोरी करी है, अब उसने चोरी करी है या नहीं करी है उससे अभी तक कोई प्रूव नहीं मिला है, लेकिन एलिगेशन लगा दिया तो हर इंसान ये कह रहा है कि भैया इस पे एलिगेशन लगे हैं तो चोरी इसने करी ही होगी। तो एलिगेशन का सिंपल मतलब ये होता है। आज के डेट तक भी सेबी ने ऑफिशियली आकर के नहीं बोला कि फ्रंट रनिंग का केस Quant Mutual Fund के अंदर चल रहा है या नहीं चल रहा। ये सारा का सारा जो आउटफ्लो है ये आपको सिर्फ और सिर्फ एलिगेशन की वजह से देखने को मिल रहा है। 2800 करोड़ के आसपास का जो यहाँ पे आउटफ्लो हुआ, क्या इससे क्वांट के mutual fund पे कोई फर्क पड़ेगा? नहीं, क्वांट के बिजनेस पे फर्क पड़ेगा। इससे क्वांट के बिजनेस पे फर्क इसलिए पड़ेगा because जो वो कमीशन चार्ज करते थे वो अब धीरे से कम हो जाएगा, क्योंकि जो 2800 करोड़ का नंबर है वो अब जाकर के थोड़ा बड़ा हो चुका है। लास्ट टाइम जो उन्होंने ऑफिशियल स्टेटमेंट दी थी 1400 करोड़ के आसपास की, वो 1.5% बनता है, अ, क्वांट के पूरे पूरे एयूएम का। वहीं पर 2800 करोड़ हो गया 3% के आसपास, राइट। अब 3% किसी भी कंपनी से आप निकाल लोगे तो आप ये सोचो कितना बड़ा एयूएम के अंदर कमी आई होगी इनके। सो यहाँ पे क्या चिंता वाली बात है? नहीं, as per mutual fund investor आपको कोई डरने वाली बात नहीं है। लेकिन क्या एज अ क्वांट कंपनी के पर्सपेक्टिव से डरने वाली बात है कि अगर ये stock market में लिस्ट होती और आपने क्वांट में इन्वेस्ट किया होता तो हाँ, उसमें डरने वाली बात हो जाती, क्योंकि उस केस के अंदर इसका स्टॉक प्राइस काफी गिरता। लेकिन ये ना एनएसई पे लिस्टेड है ना बीएसई पे लिस्टेड है, तो ऐसा कोई इश्यू नहीं है Quant Mutual Fund के अंदर। तो अगर आपको ये लग रहा है कि भाई ये जो आउटफ्लो आ रहा है इससे आपके पैसे फंस जाएंगे या विड्रॉ नहीं कर पाओगे, सो क्वांट ने ऑफिशियली आकर के ये भी बताया कि भाई डरने वाली बात नहीं है, अप टू 50% हम लिक्विडेट कर सकते हैं किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे, because इनका जो पैसा लगा है वो बड़ी कंपनीज के अंदर लगा है, राइट। और अगर ये एलिगेशन प्रूफ हो भी जाता है तो भी कुछ नहीं होने वाला, मैंने काफी बार बताया कुछ नहीं होने वाला, सिर्फ और सिर्फ 2 या 3 एनालिस्ट को निकाला जाएगा, बाकी एज अ एएमसी इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो डरने वाली बात नहीं है। आज भी ये अच्छी एएमसी है, आज भी इनकी इन्वेस्टिंग स्ट्रेटेजी बहुत सॉलिड है, तो आप इसके साथ बने रह सकते हो, डरने वाली कोई बात नहीं है। जो मार्केट के अंदर चीजें चल रही है उसको अवॉइड करो, अपनी इन्वेस्टिंग पे फोकस करो दोबारा से। मौसमी शाह जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं कि बैंक निफ्टी में S I P slash lumpsum क्या करना चाहिए, प्लीज बताएं। सो मैम, जैसे मैंने आपको चार्ट दिखाया था, वो चार्ट आप ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम है उसके ऊपर जाकर के देखना, जैसे ही वहां पे सपोर्ट के आसपास आता है, जो मोस्ट प्रॉब्ली नेक्स्ट एक से दो दिन के आसपास मुझे लगता है अगर बाजार थोड़ा बहुत करेक्ट होता तो आता हुआ दिख सकता है। उस केस के अंदर अगर आप चाहो तो जो आपका ओवरऑल पैसा है उसको लमसम में कन्वर्ट कर सकते हो। जो भी आप लेट सपोज एक लाख रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हो, उस केस के अंदर आपको उसको चार इंस्टॉलमेंट में डालना चाहिए। हर एक वीक के अंदर एक इंस्टॉलमेंट जानी चाहिए एंड you are good. लेकिन जब आप इसके अंदर इन्वेस्ट करोगे तो एटलीस्ट एक से डेढ़ साल का टाइम लेकर के चलना, क्योंकि जो मैक्सिमम रिटर्न आपको देखने को मिलेंगे वो इंटरेस्ट रेट कट के बाद देखने को मिलेंगे। अभी के डेट में प्राइस इन हो रही है चीजें धीरे धीरे करके, तो जैसे ही इंटरेस्ट रेट कट होगा ये बैंक निफ्टी जो है ये शूटअप करेगा, because US के अंदर इंटरेस्ट रेट कट हुआ सो इंडिया के अंदर भी इंटरेस्ट रेट कट होगा, और इंडिया में इंटरेस्ट रेट कट हुआ तो इनके प्रॉफिट मार्जिन एकदम से बढ़ जाएंगे। सो मेरे ख्याल से आपको लमसम करना चाहिए, थोड़ा सा टाइम लो, चार इंस्टॉलमेंट में डिवाइड करो, डायरेक्टली एसआईपी आप कर सकते हो, डायरेक्टली लमसम आप कर सकते हो, उसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। क्या ये मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ? नहीं सजेस्ट कर सकता क्योंकि मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूँ, लेकिन फिर भी अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं यही करता और मैं आज की डेट में भी यही कर रहा हूँ। रिंकी सिंह जी का कमेंट है, ये कह रही है बैंक निफ्टी में कैसे खरीदें? कोई भी मतलब कोई भी mutual fund खरीदो। देखो अगर आपको बैंक निफ्टी खरीदना है, ये एक इंडेक्स है, अगर आपको ईटीएफ खरीदना है तो बैंक बीस खरीद लो, अगर आपको mutual fund खरीदना है तो क्वांट का बीएफएसआई mutual fund आता है, सुंदरम का आता है, इसी साथ साथ निप्पॉन का आता है, बहुत सारे mutual fund है जो जो कि स्पेसिफिक उस सेगमेंट को टारगेट करते हैं। काफी सारे लोगों का कमेंट ना यहाँ पे ये भी आता है, ये थोड़ा ऑफ टॉपिक है कि भाई हमारा जो mutual fund है उसके अंदर बैंकिंग फाइनेंस तो ऑलरेडी है, उसके अंदर आठ परसेंट की you know banking finance है जो हमारा पैसा जा रहा है। अब देखो मान लो आपने सौ रुपए डाले, ठीक है, सौ रुपए डाले तो आपके सौ रुपए का सिर्फ आठ रुपए बैंकिंग एंड फाइनेंस में गया। तो अगर बैंकिंग एंड फाइनेंस हंड्रेड परसेंट भी बन जाए, मतलब हंड्रेड परसेंट भी डबल हो जाए, वो जो आठ परसेंट है उसका कितना, उस आठ रुपए का कितना हो जाएगा, उस आठ रुपए का सोलह रुपए हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये सोचो अगर आपने सौ रुपए ही बैंकिंग एंड फाइनेंस में डाले होते तो वो आप वो जो सौ रुपए है वो डबल होता तो वो होता भाई दो सौ रुपए। तो ये जो कॉन्सेंट्रेशन वाली बेट्स होती है ना, जब आप सेक्टर्स के अंदर बेट लेते हो, यहाँ पे ग्रोथ एक्स्ट्राऑर्डिनरी आती है। जैसे अगर आप लार्ज कैप में इन्वेस्ट कर रहे हो और वहां पे छोटा पोजीशन उसने बिल्ड करा उस सेगमेंट के अंदर, तो वो डबल भी हो जाता है, तो इतनी एक्स्ट्राऑर्डिनरी ग्रोथ नहीं आती। और कोई क्या forty percent as a mutual fund, let suppose mid cap का mutual fund है, क्या वो फोर्टी परसेंट का एयूएम एक सेगमेंट में डाल सकते हैं? नहीं डाल सकता, क्योंकि सेबी का रूल अलाउ नहीं करता और कोई भी इतनी बड़ी बेट नहीं लेता, राइट। तो जो सेक्टोरल बेट होती है वो बिट हाई रिस्क होती है, बट एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिवॉर्डिंग भी होती है अगर आपकी जो बेट होती है वो सही होती है तो। सो इसी वजह से आप कहते हो मेरे mutual fund में you know banking and finance है, बिल्कुल है, बट कितना परसेंट है वो देखना जरूरी है। ओल्ड हिस्ट्री का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं क्या मुझे एक साल में अच्छे रिटर्न बन सकते हैं, आपने लोन लेकर के इन्वेस्टमेंट किया था, प्लीज आंसर मी सर। तो सर देखो, पहली चीज लोन लेकर के इन्वेस्टमेंट के लिए दुनिया में आपको कोई सजेस्ट नहीं कर सकता, ये आपकी खुद की रिस्क एपेटाइट है। देखो अगर आपको मेरे बोलने की वजह से इन्वेस्ट करना है, क्या मैंने बोल दिया लोन लेकर के इन्वेस्ट कर दो और आपका पैसा बन जाएगा ये वो ये वो, अब मान लो कोई दूसरा देश आकर के किसी दूसरे देश के ऊपर हमला कर दे और भाई एक साल के अंदर जो हमारा बाजार है वो 50% गिर जाए, राइट? तो आप क्या उसको मैनेज कर सकते हो? क्या वो रिस्क एपेटाइट है आपके पास? अगर येस तो आप डेफिनेटली कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास वो रिस्क एपेटाइट नहीं है तो आप बिल्कुल मत करना, क्योंकि किसी को नहीं पता शेयर बाजार के अंदर कल क्या होगा। जब यूक्रेन रशिया की वॉर शुरू हुई थी तो किसी को नहीं पता था, एकदम से आकर के यूक्रेन और रशिया की वॉर शुरू हो गई और उसके बाद से आप देख सकते थे जो बाजार था नीचे जा गया, नीचे चला गया, राइट। तो इसी केस के अंदर अगर बाहर से कोई भी प्रॉब्लम आती है उससे बाजार इंपैक्टेड होगा। अगर आप उस इंपैक्ट के लिए तैयार हो तो आपको लेकर के इन्वेस्ट करने में मुझे नहीं लगता ऐसा कोई प्रॉब्लम है। अगर, लेकिन अगर आप वो रिस्क नहीं समझते तो मत करना। इसी के साथ साथ अगर आप चाहते हो श्योरिटी मिल जाए तो श्योरिटी तो यार कोई बात कोई भी आपको नहीं दे सकता, because surety पे आपको सिर्फ एफडी के रिटर्न मिल सकते हैं या पीपीएफ के रिटर्न मिल सकते हैं, because surety अगर बाजार में आ गई तो भाई हर इंसान ही पैसा बना लेगा, राइट। तो ये आपके रिस्क एपेटाइट पे डिपेंड करता है, अगर आप ले सकते हो तो लेना चाहिए। क्या मैंने लिया हुआ है? यस, मैंने लिया हुआ है। बप्पी रभा का कमेंट आ रहा है कि मैं आपका नाम सही से प्रोनाउंस नहीं किया तो मुझे प्लीज माफ करना। ये कह रहे हैं केमिकल सेक्टर के बारे में बताएं क्या हाल है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो जो केमिकल सेगमेंट है वो काफी ज्यादा शानदार सेगमेंट है और इंडिया के अंदर one of the leading segment से भी आ सकता है। ये जो केमिकल के अंदर मेजर प्रॉब्लम लास्ट कुछ टाइम से चल रही थी, ये चल रही थी चाइना डंपिंग की वजह से। जो आपने देखा था कि भाई चाइना में प्रॉब्लम आई थी, उसने हर जगह डंप किया था और इस वजह से जो इंडियन केमिकल सेगमेंट थे वो काफी ज्यादा पिट चुके थे। लेकिन आपको ये भी समझना पड़ेगा कि एक लिमिट ही होती है किसी भी चीज की डंपिंग की, राइट। तो वो लिमिट मुझे लगता है ऑलमोस्ट पास हो रही है और केमिकल सेक्टर भी बहुत अच्छा है, इसके अंदर ग्रोथ आ सकती है। क्या मैं केमिकल सेगमेंट के बारे में ये बोल सकता हूँ कि भाई मेरे को बहुत ही ज्यादा डीप नॉलेज है? नहीं, मैं ये नहीं बोल सकता। तो मैं इसके बारे में ये बोलूंगा कि ग्रोथ सेगमेंट है, लेकिन क्या मैं इसके अंदर एकदम डीप जाकर के आपको पॉइंट टू पॉइंट क्लियर बता सकता हूँ? नहीं, क्योंकि मेरे एक्सपर्ट एरिया के बाहर है इस समय पे। बट हाँ, ये मैं जरूर बता सकता हूँ कि जो केमिकल सेगमेंट है यहाँ से वो ग्रोथ डेफिनेटली करने वाला है, because इनके नेट रेवेन्यूज बढ़ेंगे, जो डंपिंग की इश्यूज थी वो सॉल्व होते हुए जा रही है। अब केमिकल के अंदर कौन सा केमिकल बढ़ेगा, कौन सा पर्टिकुलर स्टॉक बढ़ेगा, ये मेरे हिसाब से बताना मुश्किल है। बट हाँ, इंडेक्स वाइज मुझे लगता है ये अंडर वैल्यूड है, इसके mutual fund में डेफिनेटली आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। अमरजीत सिंह जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं सर प्लीज सजेस्ट कि हमें डिफेंस में अंदर इन्वेस्ट करना है या इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करना है। सर अगर आप मेरे से साफ साफ पूछना चाहोगे तो मेरे हिसाब से मैं और भी कहीं और जगह इन्वेस्ट करना चाहता हूँ इन दोनों की जगह, because price इन है यहाँ पे सारी सारी चीजें, राइट। अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर देखोगे तो ऑलरेडी काफी तगड़ा तरीके से ग्रो हो चुका है, उसी के साथ साथ डिफेंस देखोगे तो डिफेंस तो इट्स इट्स फाइन वाला है, राइट, काफी ज्यादा ओवर वैल्यूड है इस समय पे। सो, अगर आप मेरे से पूछोगे कि इन दोनों में से ही चूज करना है, मैं जाऊंगा इंफ्रास्ट्रक्चर की साइड, मैं डिफेंस की साइड बिल्कुल भी नहीं जाने वाला। इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उस पर फोकस भी है गवर्नमेंट, डिफेंस के ऊपर फोकस गवर्नमेंट का तभी आता है जब इलेक्शन के पास होते हैं, जब देश के you know सीमा के पास जाना होता है बहुत ज्यादा, तब डिफेंस पर फोकस होता है। पर मेरे सबसे डिफेंस ओवर वैल्यूड है, I will go with infrastructure अगर मुझे दोनों में से ही पिक करना है तब। आशीष भाटी जी का कमेंट आ रहा है, कह रहे भैया तुम डेली बोल रहे हो कि फाइनेंस चल रहा है, कंज्यूमर ड्यूरेबल चल रहा है, बैंकिंग चल रहा है, बट देखने को कहाँ मिल रहा है, कोई तो स्टॉक चल नहीं रहा, सारे साइडवेज में है।
मुझे नहीं पता भाई आप कौन से स्टॉक्स को देख रहे हो। अगर आप लास्ट वीक उठा करके देखोगे एचडीएफसी ने 20% के रिटर्न दिए हैं। अगर आप ये वाला वीक उठा करके देखिए जो देखोगे जो खत्म हो चुका है उसके अंदर जो you know Kotak Mahindra bank है उसने 10 से 12% के रिटर्न दिए हैं with in you know week और टू। इसी के साथ साथ अगर आप कंज्यूमर ड्यूरेबल की बात करोगे, वोल्टास हो गया, हैथवे हो गया, वर्लपूल हो गया, इनके आप रिटर्न्स जाकर के देखो आपको खुद पता चल जाएगा। सो मुझे नहीं पता भाई आप कौन से इंडेक्स की बात कर रहे हो। ये दोनों के दोनों इंडेक्स लास्ट छह महीने के आप रिटर्न देख लो, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि भाई एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न है। हाँ, अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि छह महीने में सौ परसेंट के रिटर्न हो जाएंगे तो भाई ये नहीं होते, ये फिजिबल ही नहीं है शेयर बाजार में। अगर आपको इसकी आदत पड़ चुकी है तो भाई गलत आदत पड़ चुकी है, आपको संभल के रहना चाहिए। एवरेज रिटर्न पंद्रह से सत्रह अठारह परसेंट, इवन बीस परसेंट के रिटर्न छह सात महीने में बहुत अच्छे रिटर्न माने जाते हैं शेयर बाजार में, और ये कंसिस्टेंटली मिल गए ना आपको तो आप करोड़पति वैसे ही बन जाओगे। अवन जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं प्लीज मेरे सवाल का जवाब देना, अपस्टॉक के अकाउंट के अंदर शेयर प्राइस में थोड़ा फ्लक्चुएशन क्यों दिखता है, मतलब नॉर्मली थोड़ा सा ज्यादा होता है बट इसमें कम क्यों दिखता है? सर देखो सिंपल सी बात है, एनएससी बीएसई दो हमारे पास एक्सचेंज है, राइट। अगर आप देखोगे तो अगर आप एनएससी के ऊपर जाओगे तो वहां पे काफी ज्यादा वॉल्यूम आती है और उसके अंदर इतनी जो कंपनीज लिस्टेड है उनके पास वॉल्यूम भी है, तो इस वजह से ज्यादातर एनएससी के अंदर जो प्राइस होता है वो थोड़ा सा हाई दिखता है। वहीं पे बीएसई के अंदर प्राइस थोड़ा सा लो होता है because वहां पे जो वॉल्यूम है वो इतना ज्यादा मैनेज नहीं कर पाते। लेकिन क्या बेसिक डिफरेंस, लेकिन क्या बहुत ही मेजर डिफरेंस आता है दोनों के बीच में? नहीं, दोनों के बीच में बहुत मेजर डिफरेंस नहीं आता। आपको मैक्सिमम पॉइंट फाइव या पॉइंट वन रुपीज के आसपास का डिफरेंस दिखता है, इससे ज्यादा डिफरेंस नहीं दिखता दोनों के दोनों स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर। तो ये हो सकता है कि आप अपने you know Upstox के अंदर बीएसई देख रहे हो, आपने जब गूगल पर सर्च किया तो आपने एनएसई देखा, इस वजह से जो थोड़ा सा प्राइस डिफरेंस है वो आपको दिख रहा है, अदरवाइज ऐसा होता नहीं है, ऐसी अदरवाइज ये होना पॉसिबल है नहीं। नित्य जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं आपके हिसाब से अगला बूमिंग सेक्टर कौन सा होने वाला है इंडिया के अंदर? मेरे हिसाब से सर बैंकिंग फाइनेंस इस समय पे बूमिंग होने वाले हैं, कंज्यूमर बूमिंग होने वाले हैं, और ये नेक्स्ट ये नेक्स्ट एक से डेढ़ साल के लिए मुझे लगता है ये आज भी काफी अच्छे प्राइस के आसपास देखने को मिल रहे हैं और मुझे लगता है कि इसी के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। IT काफी ज्यादा प्रोमिनेंट हो रहा है, IT के अंदर मुझे लगता है काफी अच्छी ग्रोथ आएगी। सो पर्सनली मेरा मानना यह है ये तीन चार जो सेगमेंट है ये एक्चुअली एक्स्ट्राऑर्डिनरी तरीके से काम करेंगे। अगर मैं फोकस करना चाहूँ सिर्फ और सिर्फ तीन सेक्टर के हिसाब से तो भाई मेरे हिसाब से जो बैंक निफ्टी है, एनबीएफसी सेगमेंट है वो काफी अच्छा है। इसी के साथ साथ कंज्यूमर ड्यूरेबल और एफएमसीजी इसको आप बाइंड कर सकते हो, ये अच्छे हैं। इसी के साथ साथ जो IT है वो अच्छा है। मेरे हिसाब से ये नेक्स्ट एक से दो साल के अंदर बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करने वाले हैं और मैं इन्हीं के ऊपर पर्सनली काफी ज्यादा बुलिश भी हूँ। और इंडिया अगर ग्रो करेगा तो ये सारे के सारे ग्रोथ सेगमेंट है, कंज्यूमर भी एक ग्रोथ है, एफएमसीजी ग्रोथ नहीं है वो डिफेंस के अंदर आता है। सो मेरे हिसाब से ये सारे के सारे सेगमेंट काफी तेजी से ग्रो कर सकते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो मुझे आज की वीडियो के अंदर लेने थे। वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.